जहां एक तरफ न्याय की मांग कर रहे हैं कांग्रेस नेता राहुल गांधी अपनी भारत जोड़ो न्याय यात्रा के जरिए, वहीं दूसरी ही तरफ राहुल गांधी के बाद प्रदेश भर में उत्तर प्रदेश में यात्रा की शुरुआत कर चुकी हैं apnadal कमेरावादी की दिग्गज नेता सपा से सिराथू सीट से विधायिका pallavi patel. pallavi patel अब बड़ी चुनौती दे रही हैं, न सिर्फ प्रदेश की योगी सरकार को बल्कि केंद्र की मोदी सरकार को भी और खुद की बहन anupriya patel को भी। ऐसे में यही देखना होगा कि इस यात्रा का pallavi patel को कितना बड़ा फायदा मिलेगा। नमस्कार, मैं प्रांशी राठौर और आप देख रहे हैं next9news। दरअसल आपको बता दें कि pallavi patel जो अपनी बहन anupriya patel को चुनौती देती हुई नजर आ सकती हैं मिर्जापुर लोकसभा सीट से। आपको जानकारी दे दें कि 23 जनवरी से इस यात्रा की शुरुआत हुई है और ये यात्रा दो चरणों में निकाली जाएगी। पहला ये है कि 23 जनवरी से इस यात्रा की शुरुआत हुई है और 1 फरवरी को जाकर थम जाएगी, क्योंकि यूपी में विधानसभा सत्र की शुरुआत हो जाएगी। इसके बाद से 15 या 16 फरवरी से इस यात्रा की फिर से शुरुआत होगी। दूसरे चरण में ये यात्रा होगी और कुछ दिनों तक एक बार फिर से वह यात्रा निकालती हुई नजर आएंगी। आपको जानकारी दे दें कि pallavi patel की ये यात्रा अब प्रयागराज के लिए प्रस्थान करने वाली है। जी हां, रात्रि विश्राम के बाद बांदा से प्रयागराज के लिए प्रस्थान। नमो बुद्धाय। pallavi patel ने अपने समर्थकों के साथ की तमाम तस्वीरों को साझा किया है। पंचमपुर वह पहुंची थी और वहां पर रात्रि विश्राम किया। इससे पहले वह बसराही पहुंची थी और इससे पहले वह कई ऐसे जिलों का दौरा करती हुई नजर आई हैं। आपको जानकारी दे दें कि pallavi patel ने जो यात्रा शुरू की है वो बुंदेलखंड से शुरू की है, झांसी से होती हुई निकलेगी और जौ-, जालौन तक ये पहुंचेगी और इसके बाद यह एक एक करके तमाम सीटों का दौरा करती हुई नजर आएंगी, जैसे कि फूलपुर सीट है और खीरी सीट है और ऐसे में देखा जाए यहाँ पर मिर्जापुर सीट भी है। तो मिर्जापुर जहां पर वर्चस्व कायम है anupriya patel का, और ऐसे में pallavi patel पहले ही ये साफ कर चुकी हैं कि वह लोकसभा चुनाव क्या मिर्जापुर से लड़ेंगी या फिर नहीं। तो उनका कहना साफ तौर पर रहा है कि देखते हैं हमारे सहयोगी दल का क्या कुछ फैसला आता है। सपा प्रमुख अखिलेश यादव उन्हें 2 सीट दे सकते हैं और इसमें से देखा जाए बड़ी मांग pallavi patel के लिए मिर्जापुर की सीट भी हो सकती है। तो देखते हैं कि pallavi patel मिर्जापुर से चुनाव लड़ती हैं या फिर नहीं और इस यात्रा के जरिए वह कितनी बड़ी चुनौती देंगी विपक्षी दलों को, क्योंकि राहुल गांधी की भारत जोड़ो यात्रा भी जल्द ही उत्तर प्रदेश पहुंचेगी। इस खास रिपोर्ट में इतना ही। बाकी की तमाम अपडेट्स के लिए देखते रहिए next9news।